पण महात्मा गांधी एव उस पस्ट पणे मानता हाता के जारे जारे आपने एव लागे के आपणी उपर कोई प्रहार करी रही हूँ छें त्यारे प्रहार ने जवाब मा क्यारे हिंसा तरफ न वड़ू के कोई एक गाल उपर तमाचो मारे तो आपे बीजो गाल धरी देवो तो आ आजना युवानों ने के वी रिते आपड़े समझावी शकी है आजना युवानों ने समझावी थोड़ू गरू छे एनो एक कारण छे के समझावा जेतली क्ष्वमता धरावनारो गांधी जेवो कोई मानस ना थी गांधी जेवो कोई यक्तित्व ना थी यक्तित्व होत तो मारू एवो मानूँ चे के गांधी नी हाजरी जावात समझावी देव शकत आएक बो जानी ती वाद छे के गाल उपर तमाचो मारे तो बीजो गाल धर्व आम तो इशु कृष्ण वक्रति चाली आउतिया वाद छे पन महात्मा गांधी एव उस्पष्ट पने मानता हाता के जारे जारे आपने एव लागे के आपनी उपर कोई प्रहार करी रही हूँ छे त्यारे प्रहार ने जवाब मां क्यारे हिंसा तरफ न वड़ हूँ तमने ए अलोक करी ने एक गांधी जीना साथे रेनर फोरेनर लेडी हता अने एमनी साथे कारेक्रम मा जोडाता था महात्मा गांधी एने श्रीमा थी पोलोक एक वकत एक कारेक्रम मा थी पांचा आजया और आश्रम तरफ बढ़या आश्रम ना दर्वाजा मा दाखल थाया त्याने जो एक सामें ती एक युवान दोड़ दोड़ तो आवी रहो छे आने ए बापू तरब धसी रहो छे एले हमने करो बापू तमें हमना यहां उबारो पन महात्मा गांदी ए आगल ने आगल वध्वानू चालू राखियो तमने जो याद हो तो बुद्ध ने अंगुली माल न मकम रहो छो जो मकम रहो तो ए तोटली अटकी जाईशक के शे बापू एने तरफ शांती ती गया यहने युवान ना खब्भाव पर हात्मू क्यों स्रीमति पोलो के जो हुआ हात्मा कशूक छे बापू एने समझावन प्रयास करयो एने दिमेदी में समझवनी शरूवात क अने यह लागियो के बापू साथे समवाज साथी रहे हो छे थोड़ी बार तया ने बापूना हात्मा कशूक मूँ क्यों ने पच्छ ए पाछा फरी गया बापू पने लिए ने चेक दरवाज यह सुदी गया अने थोड़ी बार पच्छी युवान चालो गयो बापू जा अन हात्मा पॉलोक न यह चर वं मूख सम हुआ गहां ग्ञाxis, सब्द attacks हुआ अधियार तो ए लईने आवयो तो में जो अधियार हुगामियू हो तो अमारी वच्चे तो बराबर डंगल था मारे करवू नो तू में ने समझावयो और एने समझी जैने वोतानू अधियार मने अरपन कर्यू हवे जू आईया इर्फान जोवान वे अचे आपनो जे प्रस् अंध्रियों जो में नी सामे पोलिस में फरियाद करी होग तो ए चोकस मारी उपर फरिवार हूमलो करवावड पर में ने समझावयो और पोतानू अत्यार सामे थी मने सौपी ने गए जैने कोई शंका न थी आपड़े ने भूली जेगे आटली जिन्यू ध्यक्तित्वने ख्षमता छे एक कदाच आजना यूवानने समझावी शक्से तमें चारे बाजूती सुरक्षा कर्मियोती केरायला हो हने अभईनी वात करो तो एमा आदनो यूवान कदाच सम्मत नहीं थाई पर गांधी लिवात मा सम्मत थाई शक्ये एँव हूं मानूऺल शाजी बाच्चे तो शाइब आपने एँव पुछिलत है कि आपना मत गांधी जी आ जे कया गुणों थी आउकारिया शे मने तमे पूछो तो गांधी जी ए जात मेनत नो पहलो गुण थी आवकारिया चे एनू एक मुख्य कारणा चे के तमे विदेशों मा जाओ अने अखा विशों मा जाओ तो भारत मा जिटलू आपनू काम बिजालो को पासे आपने करावी शक्किये चेवा कोई मानसों मलता ना थी भारत ती गएलो कोई युवान के यूती के कोई कॉर्पोरेट फिल्ड नो मानस बाहर जाए तेरे तेने पोतानू काम पोतेज करवू पड़े चे अविलेबल लगना थी इवन भारत ना दक्षिन भारत ना विस्तर मा जाओ तो तमारे तेहां काम करवा माटे कोई आववा तैयार ना थी तमारे कोई ने के हूँ के तू मारा घर नो काम कर ये नो अपमान चे मारू एव मानू चे के खुदी को कर बुलंद इतना हर तकदीर से पहले खुदा खुद बंदे से पूछे बोल तेरी रजा क्या है खुद बुलं के विते थाई तमे तमारा पगूप पर उभारे तमे पोते तमारू काम करो चे मिया पची थाड़ी साफ करवानू काम दा बापूना दरेक आश्रम मा थयू अने एनी अंदर नहरू होई तो पन थाड़ी साफ करे सरदार पटेल होई तो णे थाड़ी साफ करवी पड़े खुद महात्मा गांधी पन पोतानी थाड़ी साफ करे मने उलागे छें कि आजनो यूवान आब आब तरफ वड़े तो पछी आपड़े कदा चें मनिये कि जात मेहनत ती शरू करी ने उन्धा अपड़ा व्रतो दिमे दिमे आऊ शें जात मेहनत एवी वस्तू छें कि जेना थी मारे कोई उपर डिपेंडेंट रहवू पड़तो न थी हूँ जे वो कोई उपर परतंत्र रहतो न थी एज समय मारा मनमा भावना जन्मे छें कि मारे कोई ना परतंत्र रहवू न थी आब आउना जन में तो आजनो युवान खरो युवान कह भाए